तो हेलो दोस्तो आज मैं आप लोगे लिए लिए कमाल का गेम जो की खेला गया था विश्वनातन आनंद और गैरिका स्क्रोफ के बीच में तो यह गेम खेला गया था दोस्तो 1992 एक तूर्णमेंट में उस टाम पे दोस्तो गैरिका स्क्रोफ वोल्ल चैंपियन थे तो चलिए स्टाट करते हैं तो अनन्द ने ओपेन किया E4 उसके बाद C5, N2 F3, D6, D4, CxD4, NxD4, उसके बाद N2 F6, N2 C3, उसके बाद A6, नाइस ड्रॉब वेडियेशन, उसके बाद F4, नाइस ड्रॉब वेडियेशन का दोस्तो एंट, एंट, एंस्टर ड्रॉब वेडियेशन दोस्तो, उसके बाद E6, बिशोफ टू D2, D3, उसके बाद नाइस ड्रॉब डी 7, उसके बाद कैसल, क्वीन टू, B6, आइडिया है दोस्तो, अगर बिशोफ टू E3, अगर आएगा तो क्वीन का बिशोफ टू आ जाएगा, लेकिन आनंद जी ने यहां पर से दोस्तो एक सैक दिया, बिशोफ टू E3, उसके बाद गैरी का स्वरोब ने कैश्प्यर कर लिया, क्वीन का बिशोफ टू, उसके बाद आनंद जी ने एक सैक दिया, नाइट टू B5, उसके बाद उन्होंने एक्सेप भी कर लिया, यहां पर से दोस्तो रूक टू एक ही मूँव है, क्विन टू ए टू और यहां पर से दोस्तों बिशॉप टू बी यहां पर से बिशॉप टू डी फोर आ जाता दोस्तों और उसके बाद दोस्तों यह क्विन यहां पर ही दोस्तों ट्रैप हो जाता लेकिन दोस्तों यहां पर से खेला गया था रूक टू ए फाइफ नाइट के लेकिन अगर यहाँ पर से गेरिक सब्ल उने कुछ और खेला होता सपोस्पोस्थ कुईन कैप्जेड उन एटू उसके बाद नाइट टू सी ठी त्री आजाता और उसके बाद एक ही मूव है कुण टू ए थ्री उसके बाद रुक टू बी एक ही मूव है क्विन टु 1 और यहाँ पर से दोस्तो शिम्प्ली आनंड जी ने केप्टर कर दिया हो जा कुईनके दोन एफ वन किवा रुग के पिशनन एफन और उसके बाद दोस्तों भू के त्अन आप हो जाते तो इसलिए दोस्तों यह पर सलिए लागया Además लाग कर वाए था दिया यहां पर से RKB1 उसके बाद RKb2, Q2a1, R, B6, B6, R, B6, Nb6, Q2, C3 त्री और इसी तरीके से दोस्तो खेला गया उसके बाद बिशॉप टू ए सेवन और उसके बाद रुक टू बी आइडिया है कि रुक केप्चेस नाइट और उसके बाद बिशॉप को भी ले लेंगे अगर बिशॉप अगर यह नाइट अगर हाटा यहां पर से तो कुईन टिटा जाएगा हो यहां पर से दिया गया नाइट टू बी प्र इवेन उसके बाद क्रीट के प्रिजॉण जी लुकाट बिशॉप टू एफफ शिक्स फूई टू एज शिक्स उसके बाद केंग टू ए लिगे ले ले बी शॉप टू टू बी पाइप लॉद रुक टू घ एइट रूक टू डीवन उसके बाद एफाइव एफ फाइव नाइट टू सी और अब अगर दोस्तों आप थोड़ा सा पॉस्ट करेंगे विडियो को और सोचे कि यहां पर से विश्राद आनंद ने ऐसा कौन सा मूव दिया जिससे उनका पूजिशन एकदम विनिंग हो गया तो यहां पर से दोस्तों विश्राद आनंद ने दिया था रूक कैप्चेशन डी शिक्स उसके बाद अगर किंग चैप्चेशन डी शिक्स आता तो कुई रूक को विन कर लिया होता तो इसलिए दोस्तों यह नहीं खेला जा सकता था यहां पर से लेकिन दोस्तों यह पर से खेला गया था Bishop to G5 उसके बाद Queen captures on H7 उसके बाद Knight to E4 उसके बाद Rook captures on B6 उसके बाद Rook to D8 उसके बाद Bishop to B3 उसके बाद Bishop to E3 Allowing the check ओर रुक को दोस्तो विक करने के लिए यह चेक अनन jी कि ने अलाओ किया और उसके बाद यहां पर से दिया गया किन्ग टुए फ मज बीशॉप टेजन ए इयर फॉर उसके बाद रुक टू डी फॉर और यहां पर से दोस्तो अनन जी का लास्ट मूव C 3 और दोस्तो इसी position पे तो Garry Kusteroff ने resign करा क्योंकि दोस्तो यह जो आपको दिख रहा है कि यह free piece आपको लगणा होगा लेकिन दोस्तो यह कोई free piece नहीं है अगर suppose यहाँ पर से खेला जाता रुक creature on E4 तो यहाँ पर से दोस्तों simply on push check दोब्रा दोस्तों यह रूख यहाँ पर से चला जाता suppose king to e5 और यहाँ पर से इस वीडियो को लाइक करिए और दोस्तो अगर आपको ये वीडियो अगर पसंद आया है तो प्लीज मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को लाइक करिए और दोस्तो प्लीज मेरे वीडियो को शेयर करिए और मेन जो चीज़े दोस्तो सब्सक्राइब कर दीजिए आपके बट इस स्क्रीन के मिडल में एक बटन दिख़ा होगा ब्लू कलर का आप उसको दबा के आप मेरे चैनल को सब्सक्रेब कर सकते हो दोस्तो तो आज के लिए दोस्तो इतना ही था मैं मिलता हूँ आपको नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अच्छे रहे